YouTube channel. So friends, आज का जो वीडियो लेक्चर होने वाला है ये हमारा लास्ट वीडियो लेक्चर है of chemical equilibrium. Basically dear students, equilibrium को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, that is chemical equilibrium and ionic equilibrium. और आज का जो वीडियो लेक्चर है ये हमारा लास्ट लेक्चर है CHEMICAL EQUILIBRIUM पे। हम पढ़ने वाले हैं Le CHATELIER'S PRINCIPLE के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको ये स्टेट करूंगी भी Le CHATELIER PRINCIPLE क्या है, तो उसकी डेफिनेशन ऑब्वियसली यहाँ पर लिखी हुई है, वो अभी आपको मैं समझाऊंगी विद एग्जाम्पल। उस पर चलने से पहले अगर किसी स्टूडेंट ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं, तो मेरे चैनल का नाम है Shourya Grover और मेरी वीडियो जहां प्ले हो रही है उसके नीचे आपको एक बेल आइकन देखने को मिलेगी। बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर खुद ब खुद आ जाएगी। अब सबसे पहले मैं आपको समझाती हूँ भी Le CHATELIER PRINCIPLE हमें स्टेट क्या करता है, बताना क्या चाहता है। तो ध्यान से देखिए, थ्योरेटिकल सा टॉपिक है इसलिए मैं इसे इस तरह से करवा रही हूँ। Le CHATELIER PRINCIPLE क्या बोलता है, if a system, कोई भी सिस्टम जो है अगर वो इक्विलिब्रियम में है, in equilibrium is subjected to a change, मतलब आप देखिए मान लीजिए कोई भी एक रिएक्शन है, फॉर एग्जाम्पल मैं बोलती हूँ N two plus three H two gives two N H three, मेरी ये रिएक्शन है। आप देख सकते हो ये रिएक्शन जो है इक्विलिब्रियम, अ, मतलब इसमें इक्विलिब्रियम हमें देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर फॉरवर्ड रिएक्शन भी है और बैकवर्ड रिएक्शन भी है। मैं अगर आपको बोलूं इस रिएक्शन के अंदर मैं किसी भी, अ, मतलब मेरे एलिमेंट की, for example I am saying भी मेरे पास N2 है, मैं N2 की कंसंट्रेशन बढ़ा दूं या मैं उसकी कंसंट्रेशन डिक्रीज कर दूं, तो हमारा इक्विलिब्रियम क्या करेगा, जब किसी भी हमारे मतलब, अ, रिएक्टेंट या प्रोडक्ट मॉलिक्यूल में हम कोई चेंज लेकर आते हैं, जैसे कंसंट्रेशन का चेंज हमने कर दिया या टेम्परेचर चेंज कर दिया या प्रेशर चेंज कर दिया, मतलब इनमें से अगर हम कुछ भी चीजें ऐसे कर दें तो उस टाइम पर इक्विलिब्रियम का रोल क्या होगा, इक्विलिब्रियम अपने आप को उस डायरेक्शन में शिफ्ट कर लेगा, या तो वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में चला जाएगा ज्यादा या वो बैकवर्ड डायरेक्शन में चला जाएगा, ताकि जो इफेक्ट हुआ है वो खत्म हो जाए। समझ पा रहे हो कैसे? देखो क्या होता है बेसिकली, अब ये रिएक्शन है, इस रिएक्शन के लिए मैं केसी की वैल्यू निकाल लूंगी। आपको पता है केसी क्या होता है, equilibrium constant at the constant, मतलब कंसंट्रेशन पे जो हम लेते हैं। केपी क्या होता है, जो हम पार्शियल प्रेशर पे लेते हैं। अब मान लो मैंने इस रिएक्शन में N2 की कंसंट्रेशन बढ़ा दी, अगर मैं N2 की कंसंट्रेशन बढ़ा देती हूँ ऑब्वियसली मेरी केसी की वैल्यू चेंज होगी। लेकिन एक चीज हमेशा ध्यान रखिए डियर स्टूडेंट्स, केसी ना कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करता, केसी की वैल्यू हमेशा कांस्टेंट रहेगी एक रिएक्शन के लिए। केसी या केपी की वैल्यू किसी भी चीजों को हिला डुला के आप चेंज नहीं कर सकते हो, कभी नहीं कर सकते हो, केसी की वैल्यू चेंज नहीं होती। अब मैंने बोला मैंने कंसंट्रेशन यहाँ बढ़ा दी N2 की, तो केसी की वैल्यू तो चेंज नहीं होती। तो अब हम क्या करेंगे, हमारा इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा, उस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा, ताकि जो हमारा इफेक्ट में चेंज जो हुआ है, जो हमारा N2 की कंसंट्रेशन में चेंज हुआ है ना, उसकी वैल्यू कम हो जाए, उसकी वैल्यू इक्वल हो जाए। तो हम या तो ये करेंगे हम NH3 की वैल्यू बढ़ा देंगे या हम H2 की भी वैल्यू बढ़ा देंगे, मतलब उस चीज को बैलेंस करने के लिए हम इक्विलिब्रियम अपने आप को उस डायरेक्शन में शिफ्ट कर लेता है।
एग्जाम्पल से समझाऊँगी, अच्छे से समझ आएगा, एक बार डेफिनेशन को समझते हैं। देखिए, if a system in equilibrium, कोई भी एक सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, is subjected to a change in concentration, temperature और प्रेशर, मतलब उसके अंदर उसकी कंसंट्रेशन में, उसके टेम्परेचर में या उसके प्रेशर में कोई भी चेंज हम ले आए। मान लो यहाँ पर N2 ले रही हूँ मैं, N2 की कंसंट्रेशन बढ़ा दूँ या उसका प्रेशर, उस पर प्रेशर बढ़ा दूँ या टेम्परेचर बढ़ा दूँ, तो उस टाइम पर मान लो अब चेंज तो हो गया। पहले इस रिएक्शन के अंदर केसी की वैल्यू कुछ आई थी, फॉर एग्जाम्पल एक्स आई थी। अब मैंने क्या किया, इस रिएक्शन के अंदर कोई चेंज कर दिया, कंसंट्रेशन बढ़ा दी या प्रेशर बढ़ा दिया या टेम्परेचर बढ़ा दिया, तो इक्विलिब्रियम का काम क्या होगा? इक्विलिब्रियम ये कहता है भी केसी की वैल्यू कभी भी चेंज नहीं हो सकती। अब कंसंट्रेशन, प्रेशर, टेम्परेचर बढ़ाने से उसकी वैल्यू में फर्क आने लग गया, तो अब इक्विलिब्रियम क्या करेगा, वो कहता है भी कभी भी चेंज नहीं होगी, तो इक्विलिब्रियम अपना रोल प्ले करेगा और उस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा। Equilibrium shifts in a direction that tends to undo the effect of the change imposed. जो चेंज उस पर इम्पोज्ड हुआ है, यानी कि अगर कंसंट्रेशन का चेंज हुआ है या प्रेशर का चेंज हुआ है या टेम्परेचर का चेंज जो इम्पोज हुआ है ना, वो उस इफेक्ट को कैंसिल कर देगा ताकि हमारी केसी या केपी की वैल्यू फिर से वही हो जाए जो इनिशियली थी, क्योंकि केसी और केपी की वैल्यू कभी चेंज नहीं होती। अच्छा, अब देखिए इसकी एक और मैं डेफिनेशन जो इसकी लिखवा सकती हूँ, आप उसको भी नोट करेंगे, आप दोनों डेफिनेशन नोट्स कर सकते हैं। और इसकी जो दूसरी डेफिनेशन है वो ये है, according to this principle, according to this principle, on changing temperature, on changing temperature, pressure or concentration, pressure or concentration, equilibrium shifts, equilibrium shifts in that direction, in that direction, direction को मैंने ऐसे लिखा है, where effect is removed. Equilibrium उस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा जहाँ पर जो कंसंट्रेशन में या प्रेशर में या टेम्परेचर में जो हमने चेंज इंपोज किया था वो कम हो जाए। दोनों चीजें आप नोट डाउन कर सकते हो। ऊपर वाली डेफिनेशन में मैंने आपको यही बोला है, सेम चीज को ही मैंने एक इजी लैंग्वेज में नीचे लिखवा दिया है। बी ये प्रिंसिपल ये स्टेट करता है भी अगर हम कभी भी कंसंट्रेशन में चेंज ले आए एक रिएक्शन में, या उसका प्रेशर बढ़ा दे या उसका टेम्परेचर बढ़ा दे किसी भी प्रो-, मतलब रिएक्टेंट वाले मॉलिक्यूल पे या प्रोडक्ट वाले मॉलिक्यूल पे, तो इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा जिस डायरेक्शन में वो चेंज इंपोज किया जा रहा है, ताकि उसका जो इफेक्ट है, उस चेंज का जो इफेक्ट है वो कम हो जाए, वो मिनिमाइज हो जाए। ठीक है, अब आपको ना इसके जो डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स हैं, जैसे यहाँ लिखा हुआ है ना इफेक्ट, मतलब कैसे जैसे टेम्परेचर को चेंज कर दो या प्रेशर को चेंज कर दो या कंसंट्रेशन को चेंज कर दो, तो इन इफेक्ट को हम अलग-अलग स्टडी करते हैं Le CHATELIER PRINCIPLE के अंदर। सबसे पहला इफेक्ट जो आ रहा है वो हम है इफ पढ़ते हैं इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन।
भी कंसंट्रेशन से इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट होती है, हम ये देखते हैं। मतलब कंसंट्रेशन बढ़ाओगे तो इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में चेंज शिफ्ट होगी, या कंसंट्रेशन कम करोगे तो इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट होगी। तो ध्यान से इस चीज को समझेंगे। हम एक कॉमन सा हमारा यहाँ पर एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं डियर स्टूडेंट, जिससे आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आएगा। रिएक्शन में यही लेके चल रही हूँ, N two plus three H two gives two N H three. अब आपके पास ये रिएक्शन और यहाँ पर सारे ही गैसियस फॉर्म में प्रेजेंट है। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना आप। अब देखो, मैं अगर आपको बोलूं डियर स्टूडेंट्स, इसके लिए केसी की वैल्यू लिखो। केसी क्या होता है? प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, प्रोडक्ट का क्या है यहाँ पर NH3, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और उसके आप आगे जो पावर आएगी वो उसके आगे वाला नंबर आएगा, तो इसकी पावर टू हो जाएगी क्योंकि इसके आगे टू लिखा हुआ था, डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, रिएक्टेंट क्या है N2, इसकी पावर क्या आएगी जो इसके आगे नंबर है, इसके आगे नंबर वन है तो इसकी पावर वन हो जाएगी, इनटू कंसंट्रेशन ऑफ दूसरा रिएक्टेंट जो कि H2 है और उसके ऊपर पावर वो आएगी जो उसके आगे वाला नंबर है वो आ जाएगी थ्री। तो ओवरऑल अगर मैं आपको यहाँ से बोलूं भी मेरी जो केसी की वैल्यू है वो क्या आई है, Kc is equals to concentration of NH3 का square divided by concentration of N2 की power one into concentration of H2 की पावर क्यूब। अब देखो, अब अगर मैं आपको बोल दूं, ध्यान से देखना, एक चीज यहाँ स्टार मार्क करके लिखोगे, Kc and Kp never changes, never changes on increasing और डिक्रीजिंग द कंसंट्रेशन. केपी और केसी हमेशा इंडिपेंडेंट होते हैं कंसंट्रेशन के, लिख लीजिएगा Kc and Kp are independent of concentration. अब ध्यान दीजिए, अब हम पढ़ रहे हैं इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन, तो यहाँ पे ना आप एक चीज को ध्यान से पढ़ना, इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन का मतलब क्या है, आप दो चीजें कर सकते हो। क्या दो चीजें कर सकते हो? या तो आप कंसंट्रेशन को इंक्रीज कर दोगे या आप कंसंट्रेशन को क्या कर दोगे, डिक्रीज कर दोगे। अब देखो केपी केसी तो बदलेगा नहीं, चाहे आप कंसंट्रेशन बढ़ाओ चाहे कम करो। तो क्या कैसे हम मतलब करेंगे, Le CHATELIER PRINCIPLE यहाँ कैसे अप्लाई होगा, ध्यान से इस चीज को समझेंगे। अब अगर मैं आपको बोल दूं, आप ना लेट कर लेते हैं, होपफुली आपने ये सब नोट कर लिया होगा, एक बार मैं इसको इरेज कर रही हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। इफेक्ट हम कंसंट्रेशन का पढ़ रहे हैं, रिएक्शन में फिर से यहाँ पर लिख देती हूँ, N two plus three H two gives two N H three, है ना, ये रिएक्शन अपनी है। मैंने यहाँ पे आपको केसी की वैल्यू बोल दी, एन एच थ्री की पावर टू डिवाइडेड बाय एन टू की पावर वन इंटू एच टू की पावर थ्री। हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, कंसंट्रेशन वालों को लिख लेते थे ना। अब देखो डियर स्टूडेंट्स, अगर मैं आपको बोलती हूँ भी मान लो कंसीडर करना, मतलब लेट करना इस चीज को, मैं आपको यहाँ पर बोलूं भी मैंने एन टू है ना, जो मैंने एन टू के मोल्स या एच टू के मोल्स इंक्रीज कर दिए, मैंने क्या किया, मोल्स ऑफ N2 मान लो मैंने इंक्रीज कर दिए, ठीक है, पहले मेरी केसी की ये वैल्यू थी, मैंने N2 के मोल्स इंक्रीज कर दिए, तो मेरा क्या होगा? अब देखो केसी का फॉर्मूला क्या होता है, NH3 bye यहाँ 2 लगे और यहाँ H2 के ऊपर 3 लगे। अब इस चीज को ध्यान से समझेगा, मैंने इस चीज की वैल्यू बढ़ा दी, इस चीज की वैल्यू बढ़ा दी मतलब मैंने डिनोमिनेटर, ये ऊपर वाला जो होता है ना डिवाइड में वो होता है न्यूमरेटर, और जो नीचे वाला होता है ना डिवाइड में वो होता है डिनोमिनेटर। अब मैंने डिनोमिनेटर की वैल्यू बढ़ा दी, N2 की वैल्यू H2 जो है वो डिनोमिनेटर में आते हैं, डिवाइड के नीचे आते हैं। मैंने बोला मैंने N2 के मोल्स बढ़ा दिए, तो यहाँ पर हम जो लिखते हैं कंसंट्रेशन लिखते हैं ना, कंसंट्रेशन क्या होता है, मोल्स अपॉन वॉल्यूम। मोल्स बढ़ा दिए तो मतलब कंसंट्रेशन बढ़ा दी, मतलब N2 बढ़ा दी, मतलब डिनोमिनेटर बढ़ा दिया। अगर मैंने डिनोमिनेटर बढ़ा दिया तो केसी क्या हो जाएगा, केसी कम हो जाएगा। अगर नीचे वाली वैल्यू बढ़ जाएगी तो ऊपर वाली कम हो जाएगी। अब एक चीज बताओ, मैंने आपको बोला था कंसंट्रेशन के बढ़ाने या घटाने से केसी पे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन यहाँ तो केसी डिक्रीज हो रही है, तो अब ये तो हो नहीं सकता। अब इसे बैलेंस करने के लिए भी केसी की वैल्यू कांस्टेंट रहे, डिक्रीज ना हो ना ही इंक्रीज हो, क्योंकि कभी भी नहीं होता। तो इसे बैलेंस करने के लिए, टू बैलेंस इट, अब क्या होता है देखिए ध्यान से समझेंगे इस चीज को। इसको बैलेंस करने के लिए बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, जो हमारी रिएक्शन है that will proceed in forward direction. अब देखो ऐसा मैंने क्यों कहा भी हमारी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में गई, क्यों? देखो N2 की वैल्यू कम हो रही है तो इसकी वैल्यू, मतलब N2 की वैल्यू बढ़ रही है तो केसी की वैल्यू कम हो रही है। अगर मैं NH3 की वैल्यू बढ़ा दूं, अगर मैं न्यूमरेटर की वैल्यू को इंक्रीज कर दूं तो मेरी केसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बैलेंस हो जाएगी ना। नीचे वाली क्या हो रही है, बढ़ रही है, तो ऊपर वाली को भी बढ़ा देते हैं। समझ रहे हो ना? देखो क्या हो रहा था, नीचे वाले की वैल्यू बढ़ रही थी, ऊपर वाले की वैल्यू उतने की उतनी थी, नीचे की बढ़ा दी वैल्यू, डिवाइड के नीचे वाले की बढ़ा दी तो इधर से केसी की वैल्यू डिक्रीज होगी। अगर मैं ऊपर वाले की भी बढ़ा दूँ तो केसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। केसी की वैल्यू ना तो डिक्रीज होगी ना इंक्रीज होगी। क्योंकि एक चीज ध्यान से देखेंगे, मैथमेटिक्स का रूल है, आप इस चीज को ध्यान से समझना, ध्यान से समझना। मैं आपको यहाँ पर क्या बता रही हूँ, जैसे मैंने यहाँ लिखा KC is equals to NH3 लिखा और नीचे लिखा N2 और H2। अगर नीचे वाले की इस N2 की वैल्यू मैं बढ़ाती हूँ तो इस केसी की वैल्यू क्या होती है, कम होती है, ठीक है। और अगर मैं NH3 की वैल्यू बढ़ाती हूँ तो केसी की वैल्यू क्या होती है, बढ़ती है। क्यों? क्योंकि केसी यहाँ पर क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है NH3 के और केसी इनवर्सली प्रोपोर्शन है N2 के। मानते हो? जो सामने होता है वो उसके डायरेक्टली होता है, जो उसके डिवाइड में होता है इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है। अब अगर NH3 की वैल्यू बढ़ेगी तो केसी की वैल्यू भी बढ़ेगी, अगर N2 की वैल्यू बढ़ेगी तो Kc की वैल्यू क्या होगी? घटेगी। समझ पाए इस चीज को? अब जो हमारी रिएक्शन है, रिएक्शन हमारी थी N2 plus three H two gives two N H three. या मैं आपको बोल रही हूँ डियर स्टूडेंट्स, N2 के मोल्स हमने बढ़ा दिए, N2 के मोल्स बढ़ाए तो Kc वाले फॉर्मूला से, Kc वाले फॉर्मूला से हमें ये पता चला N2 के मोल्स बढ़ाए तो Kc की वैल्यू क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। अब Kc की वैल्यू ना तो बढ़ सकती है ना ही कम हो सकती है, तो इसको बैलेंस करने के लिए हमने ऊपर वाली वैल्यू को बढ़ा दिया। ऊपर वाली वैल्यू को बढ़ाने का मतलब क्या हुआ? अभी रिएक्शन हमारी किस डायरेक्शन में जाएगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। मैंने ऐसा क्यों बोला? ये वैल्यू कब बढ़ेगी? जब ये इसके अंदर कन्वर्ट होगा, जब ये रिएक्शन ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, तो ये इसमें कन्वर्ट होगा, तभी ये ज्यादा प्रोड्यूस होगा। अगर ये मान लो रिएक्शन ऐसे ही इस डायरेक्शन में जाती तो NH3 जो है वो कम होता रहता और हमारा N2 और H2 बनता रहता। फॉरवर्ड का मतलब क्या होता है? N2 और H2 कंबाइन कर रहे हैं और वो NH3 बना रहे हैं, तो N2 H2 कंबाइन करके NH3 बनाएंगे, यानी कि इस डायरेक्शन में चलेगी, तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में प्रोसीड होगी? फॉरवर्ड में, ताकि NH3 ज्यादा से ज्यादा बने। तो इससे हम ये बोल सकते हैं अभी इक्विलिब्रियम हमारा किस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा? फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा। इस चीज को भी यहाँ स्टार मार्क करके नोट करोगे। इफ कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, अगर रिएक्टेंट की concentration, if concentration of reactant increases, अगर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है तो reaction will proceed, reaction will proceed in forward direction, forward direction में हमारी रिएक्शन प्रोसीड होगी। इफ अगर कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट, अगर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन मान लो इंक्रीज हो रही है तो the reaction will proceed in backward direction, तो रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो आपको पता चल गया इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड में कब होगा और बैकवर्ड में कब होगा। फॉरवर्ड में तब होगा जब रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, और जब प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो वो बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगा। किस लिए होगा? To maintain KP and KC value, to maintain value of KP and KC. पहले इसको फटाफट से नोट करके स्टार मार्क करके बॉक्स में डाल लीजिए इस चीज को। वीडियो को पॉज करके पहले इसे नोट करेंगे डियर स्टूडेंट्स। हाँ जी डियर स्टूडेंट्स, तो अब हम करने लगे हैं हमारा नेक्स्ट इफेक्ट। हमने कंसंट्रेशन वाला स्टडी कर लिया है। अब अगर आपको पेपर में कंसंट्रेशन का कोई टॉपिक आता है और उसमें आपको वो दे दे रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन बढ़ती हुई दिखा रहा है, तो आपने डायरेक्टली अपना आंसर लिख देना रिएक्शन किस डायरेक्शन में, अ, मतलब, अ, मूव करेगा, और अगर कंसंट्रेशन डिक्रीज होती दिखा रहा है तो आपने खुद ब खुद आपके सामने आपका आंसर है। अब हम देख रहे हैं हमारा second effect, that is effect of pressure.
Effect of pressure. Pressure का क्या इफेक्ट होता है ध्यान से देखिए, फिर से वही, अ, जो मेरी रिएक्शन है मैं उसी को लिखती हूँ ताकि आपको एक बार अच्छे से समझ आ जाए। कोई भी रिएक्शन आपको दी जा सकती है, बस मैं इसमें आपको लेट करके एक समझा रही हूँ केस, ठीक है। मान लीजिए रिएक्शन है, केसी और केपी की वैल्यू पहले लिखते हैं। केसी की वैल्यू क्या होगी, कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट NH3 और इसकी पावर इसके आगे वाला नंबर यानी कि 2 divided by concentration of reactant और H2 का कंसंट्रेशन और उसके आगे वाला नंबर। केपी की वैल्यू क्या होगी, पार्शियल प्रेशर ऑफ हमारा प्रोडक्ट और इसकी पावर होगी इसके आगे वाला नंबर 2 डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट का पार्शियल प्रेशर N2 और H2 का और उसकी पावर्स। तो ये होता है, इतना हमें करना आता है, केसी और केपी की वैल्यू निकालनी आती है। अब प्रेशर के केस में क्या होता है, आप पहले यहाँ स्टार मार्क करके इसे नोट करेंगे। On increasing, on increasing pressure, जब हम प्रेशर को बढ़ाते हैं, equilibrium shifts, equilibrium shifts in that direction, in that direction where number of, where number of moles are less और volume is less. Equilibrium उस डायरेक्शन में जाएगी जहां पर नंबर ऑफ मोल्स कम होंगे और वॉल्यूम या फिर वॉल्यूम कम होगा। जब हम प्रेशर को इंक्रीज करते हैं तो इक्विलिब्रियम कहाँ शिफ्ट करेगी, जहां पर आपके नंबर ऑफ मोल्स कम है या वॉल्यूम कम है। और अगर हम प्रेशर को डिक्रीज करते हैं तो इक्विलिब्रियम कहाँ शिफ्ट होगी, जहां पर नंबर ऑफ मोल्स हमारे ज्यादा है और वॉल्यूम क्या है, ज्यादा है। तो ये एज सिंपल एज दिस है। इस स्टेप को नोट करोगे तो इससे आप अपना क्वेश्चन निकाल सकते हो। आपको नंबर ऑफ मोल्स पता होंगे, आपने ये देखना नंबर ऑफ मोल्स कम कहाँ पर है, जहां पर कम है और प्रेशर बढ़ रहा है तो इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में हो जाएगी, है ना। अगर आप प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो मोल्स जहां ज्यादा है वहां पर इक्विलिब्रियम शिफ्ट हो जाएगा। तो इस पॉइंट को पहले नोट करेंगे अच्छे से वीडियो को पॉज करके। हाँ जी स्टूडेंट्स, अब इफेक्ट ऑफ प्रेशर पे एक क्वेश्चन आपको करवाती हूँ, आपको समझ आएगा भी मैंने आपको क्या, यहीं पे लिख देते हैं चलो, um, सो that हम इस इफेक्ट का भी ध्यान रख सके, है ना। अब देखिए मैं क्वेश्चन यहाँ पर लिखने वाली हूँ। अगर मैं आपको बोलूँ, यहाँ पर लिख रही हूँ, एक क्वेश्चन है, आइस जो है वो किसमें कन्वर्ट हो रही है, वाटर में, और ये इक्विलिब्रियम पे है, मतलब आइस वाटर में भी कन्वर्ट हो सकती है, वाटर आइस में भी, है ना। मैं यहाँ पर आपको बोलती हूँ on increasing, on increasing pressure, अगर मैं प्रेशर को इंक्रीज कर रही हूँ, ठीक है, तो melting point of ice, melting point of ice क्या होगा, इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा या सेम रहेगा।
और आपने ये भी बताना है भी इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट हो रही है। तो अब आप मेरे को एक चीज बताओ, आपने, मैंने आपको यहाँ पर क्या बोला, जहाँ पर जब आप प्रेशर बढ़ाते हो तो वॉल्यूम जहाँ पर कम होगा वहाँ पर इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा। आइस और वाटर में से वॉल्यूम किसका ज्यादा होता है और किसका कम होता है, तो आपको एक बता दूँ, कई बच्चे ना वाटर का वॉल्यूम ज्यादा करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। आइस का ना जो स्ट्रक्चर होता है वो केज लाइक होता है, ये अगर किसी को नहीं पता तो लिख लेना। आइस का स्ट्रक्चर केज लाइक होता है, जिसके कारण आइस जो है वो वाटर पे भी फ्लो करती है, फ्लोट करती है। तो इसके कारण हम ये बोल देते हैं भी आइस की जो, अ, वॉल्यूम होती है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू वाटर। तो यहाँ पर हमने ये बोला जब हम प्रेशर बढ़ा रहे हैं, इस केस में भी प्रेशर बढ़ रहा है, वॉल्यूम जहाँ कम होगा वहाँ इक्विलिब्रियम शिफ्ट होगा। तो इस केस में आप ध्यान से देखिएगा, इस केस में वॉल्यूम आइस का ज्यादा है वाटर से, वाटर का वॉल्यूम कम है, तो इक्विलिब्रियम कहाँ शिफ्ट होगा, उस डायरेक्शन में जहाँ वॉल्यूम कम है। तो इक्विलिब्रियम कौन सी डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। और अगर फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है तो एक चीज बताओ, आइस मतलब वाटर में कन्वर्ट हो रही है, आइस वाटर में कब कन्वर्ट होती है, जब हम उसे मेल्ट करते हैं। तो मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, राइट। तो मेल्टिंग पॉइंट इज डिक्रीजिंग, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, और हमारी डायरेक्शन कौन सी हो जाएगी, फॉरवर्ड हो जाएगी। तो आपको ये पता होना चाहिए वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल्स अगर कम है जब प्रेशर बढ़ रहा है तो इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में शिफ्ट होगी, ठीक है। अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट इफेक्ट। फटाफट से वीडियो को पॉज करके इसको नोट करोगे डियर स्टूडेंट्स। हाँ जी, नेक्स्ट इफेक्ट आता है इफेक्ट ऑफ नोबल गैस। ये भी बहुत अच्छा सा एक क्वेश्चन बन जाता है इस पे भी, तो इसको आप लिखेंगे effect of noble gas. Noble gas का क्या इफेक्ट होता है, ध्यान से देखेंगे। पहले आप इसमें पॉइंट ही लिख लेते हैं तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इफ वॉल्यूम इज लेस, अगर वॉल्यूम कम है, then equilibrium, then equilibrium shifts towards, shift towards lesser number of moles, lesser number of moles if volume is, if volume is increased, अगर वॉल्यूम इंक्रीज्ड हो जाता है, equilibrium shifts towards more number of moles. पहले इस पॉइंट को नोट करेंगे, फिर मैं आपको समझाती हूँ नोबल गैस का क्या इफेक्ट होता है। हाँ जी स्टूडेंट्स, तो एक इसमें ध्यान दीजिए, आपको एक मैं बात बताती हूँ। देखो जब हम इनर्ट गैस डालते हैं, ऑन एडिंग इनर्ट गैस, देखो क्या होता है बेसिकली, मैं आपको बताती हूँ। जैसे ये मेरा मान लो कंटेनर है और इस कंटेनर में वन सेकेंड, हाँ जी, मान लीजिए भी मेरा ये कंटेनर है और इस कंटेनर में मेरे पास थी N2 plus three H two, ये मेरी रिएक्शन हो रही है और वो टू एन एच थ्री बना रहा है। अब इस कंटेनर पे मैं एक इनर्ट गैस डाल देती हूँ। अब इनर्ट गैस जब मैं डालूँगी तो दो कंडीशंस अप्लाई हो सकती हैं। On adding inert gas at constant volume, अगर तो मैं इनर्ट गैस को कांस्टेंट वॉल्यूम पे डालती हूँ, अब देखो मैंने क्या बोला, वॉल्यूम कम होगा तो इक्विलिब्रियम कहाँ शिफ्ट होगा, जहाँ कम नंबर ऑफ मोल्स हैं। वॉल्यूम ज्यादा होगा तो वो कहाँ शिफ्ट होगा, जहाँ ज्यादा नंबर ऑफ मोल्स हैं। यहाँ पर कांस्टेंट वॉल्यूम, तो इक्विलिब्रियम किसी भी डायरेक्शन में शिफ्ट नहीं होगा इनर्ट गैस डालने पर, इक्विलिब्रियम इज अनअफेक्टेड अगर हम इनर्ट गैस को कांस्टेंट वॉल्यूम पे डालते हैं, पहला तो ये हो गया। और अगर हम इनर्ट गैस को एट कांस्टेंट प्रेशर पर डालें तो देखो जब हम डालते हैं ना इनर्ट गैस को, अब कोई चीज डाल रहे हो तो वॉल्यूम ऑब्वियसली बढ़ेगा, तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है तो इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट होगी, इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में होगी, इसे नोट कर लेना, ठीक है। इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाएगी, क्योंकि इनर्ट गैस डाल दी गई है तो वॉल्यूम बढ़ गया। तो इसको नोट करेंगे, ये था इफेक्ट ऑफ नोबल गैस। अब हम चलते हैं इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की तरफ स्टूडेंट्स। तो अब हम देख रहे थे इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। हाँ जी, तो देखो पता क्या होता है, टेम्परेचर के केस में हम ये कहते हैं बी जो अपनी बेसिकली फॉरवर्ड रिएक्शन होती है वो एक्सोथर्मिक होती है, फॉरवर्ड वाली जो होती है वो एक्सोथर्मिक होती है और जो बैकवर्ड वाली रिएक्शन होती है वो एंडोथर्मिक होती है। इसी वाले केस में कह रही हूँ N two plus three H two gives two N H three वाले में, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्या होता है, अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं, इफ टेम्परेचर इज इंक्रीज, अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, हीट सप्लाई होती है सिस्टम को, heat is supplied to the system. Temperature बढ़ाओगे तो हीट ऑब्वियसली सप्लाई होगी और Le CHATELIER PRINCIPLE के अकॉर्डिंगली पता क्या होता है, अगर आप हीट सप्लाई कर रहे हो यानी कि टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हो तो इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में शिफ्ट होगा, equilibrium will shift to that side that absorbs heat, जहाँ पर हीट एब्जॉर्ब होती है, यानी कि बैकवर्ड में शिफ्ट हो जाएगी क्योंकि वहाँ पर हीट एब्जॉर्ब्ड हो रही है। अगर आप सिमिलरली अगर टेम्परेचर को डिक्रीज करोगे तो इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड डायरेक्शन में, अ, शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल सी चीज थी, अगर आपकी जो रिएक्शन है उसके अंदर फॉरवर्ड डायरेक्शन एक्सोथर्मिक और बैकवर्ड एंडोथर्मिक और टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हो तो हीट मतलब सप्लाई कर रहे हो तो इक्विलिब्रियम उस डायरेक्शन में शिफ्ट होगी जहाँ पर हीट आपकी एब्जॉर्ब होगी, तो वो बैकवर्ड डायरेक्शन में चली जाएगी जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे। तो ये हमारे कुछ इफेक्ट्स थे जिसमें हमने effect of concentration, effect of pressure और अब हमने इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर को स्टडी किया। यहीं पर हमारा Le CHATELIER PRINCIPLE dear students complete होता है और यहीं पर जो हमारा आज का वीडियो लेक्चर है ये भी कंप्लीट होता है।
आ, मतलब हमारा CHEMICAL EQUILIBRIUM का। तो अगर आज का वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिएगा। ये थ्योरेटिकल सा था तो इसको आप नोट करके याद कर लीजिएगा इन इफेक्ट्स को। तो अगर आज का वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर करना है, चैनल को लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है, और अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब डियर स्टूडेंट्स यहीं पर हमारा CHEMICAL EQUILIBRIUM जो है वो फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो से आपको आयनिक इक्विलिब्रियम के टॉपिक्स देखने को मिलेंगे, आयनिक इक्विलिब्रियम के लेक्चर्स देखने को मिलेंगे। So thanks a lot dear students, have a good day.